students problem solve करेंगे हम लोग आज introduction to velocity से related जिसमें हमारे पास statement यह है कि हमारे पास एक cyclist है जो के complete कर रहा है half round of a circular track of radius 318 meters in 1.5 minutes find its speed and velocity अब इस statement से आपने सबसे पहले data collect करना है और data जो है वो क्या होते है हमारे पास जो initial information जो के हम इस statement से मिल जेती है अब अगर हम देखें students के हमारे पास इसमें सबसे पहले जो बात की गई है वो एक cyclist की की गई है अब cyclist को ले आते हैं हम लोग अपने इधर ड्राइंग में कि हमारे पास एक cyclist है और cyclist जो है वो एक circular path फॉलो कर रहा है और उसका circular path है वो किसना है वो semi circle है यानि कि circle का आदा हिस्सा यानि कि यहां आप देख सकते हैं कि मैंने एक circle का जो यह अगर इसे मैं इसको पूरा complete करना हूं तो यह मेरे पास एक circle बन जाएगा ठीक है लेकिन circle का आदा हिस्सा जो है उस तरह का उसने एक track फॉलो किया सकते हैं कोई hill type है हमारे पास तीक और उसके इसका half round trip of a circular path हो गया अब उसके बाद जो इसने radius बताया है उसका वो हमारे पस कितने है यानि कि r is equal to 318 meters तीक है 318 meters है और radius क्या होता है students हमारे पास जो circle होता है उसका आदा हिस्सा जो हमारे पास क्या कहलाता है radius क्या है यानि कि यहां से यहां तक का जो distance है यानि कि center अगर मीटर्स में दिया है और मीटर्स हमारे पास ऐसा unit है length का तो इस वाद से हम इसकी conversion नहीं करेंगे हमने अपने तमाम information जो है वो ऐसा unit में रखनी है अब time को अगर हम देखें तो जितना time उसने a से b तक पहुंचने में लगाया है students वो हमारे पास given है 1.5 minutes और minutes जो हमारे पास एक minute होता है उसमे हमारे पस कितने हो सिक्स्टी सेकंड होता है students हमारे पस 1 minute में कितने सेकंड होता है 60 सेकंड इस वhãदा से हम क्या से हम क्या करेंगゲーム गहाम इसको convert करेंगे चब हम minutes मेंchos 1.5 million tak 60 अन्यवकर करें हमारे लुटन करते हैं 90 सेंट हो सजाए उर कानसर आजाएगा अब यह हमने ताइम को अन्वर्ट करें तुटन्स अब हमने इसकी क्या घूंट है अब स्पीड और विलासिटी में जो डिफरेंस अगर हम वो देखें अगर मैं इसके लिए इसके लिए इनोटेशन जो यूज कर लेती हूं वहाँ हमें शो कर देगा और वी जो वेक्टर होगा यानि के वी अगर यह वाला साइन डाल देते हूं तो यह महार पाँ विलासिटी ब्रिवाइब वाइब वाइब पाहिद ताइमा तंश देख झाय टेख दिए कर दिए कर दो किसे वा वाट देख होगाँ और वेलासिटी जो हम इसकोन दिन्स आर झाल इसको से एक्जामपल से चेखन तो इसी एक्जमें करना चाहें तो ए से बी तक जो पात फॉलो कर रहा तो आप देख सकते हैं कि यहां साइकल जो है वो यह वाला पात अगर फॉलो करती है ए से बी तक महुंचने में तो वो उसका डिस्टेंस होगा ठीक है लेकिन अगर हम शौटेस डिस्टेंस देखें ए से बी तक तो वो यह वाला डिस्टेंस है जो कि स्ट्रेट लाइन स्ट्रेट लाइन डिस्टेंस होता है और जो हमारे पस दूसरा डिस्टेंस होता है जिसमें आप कोई पात फॉलो कर रहे हैं तो उस केस में हमारे पस वो क्या किलाता है वो हमारे पर दिस्टेंस होता है लेकिन जो डिरेक्टिट इस्टेंस होता है वो हमारे पर डिस्टेंस बना रहा था और से ढ़र माझे सब बडरा एगर कि मतल हम थैगे ढहर देखें तो अगर हम मतले कि APPLAUSE हमारे अधर की सब्सक्राइब मी fenomen को तेखें तो हमारे बर च्थर की सब बड़ा पर करें के नहीं नो है कर सबतेjer धिंजकर माझे जओए इसको और याद फीर अगर मैं इसमें radius की value क्यंपे हमें given हैXT तो radius की value मैं इसमें put कर दे तो прते हमेरे धीस्टंस निकल आएगा यहां मैं इसकी value पोट करने जा रही हो distance हमारे प स्पाइ की value होती है वह 3.14 और radius कख़ए हमें given है और that it is 318 meters ठीक है तो मिले पास your distance इसको कैलकुलेटर की मतभ़ से अगर निकालने तो आपके पास डिस्टंस कवर पाइद बॉड़ी आए तो आपके पास 9-99 मीटर थीक है अब अगर हम देखें। इस अगर तीटंस निकला है, अब हमने लिएटिस्प्लेसमेंट निकालने है तो आप डिस्प्लेसमेंट। मैंने बूता है कि अछिर्टेश दिर्रेक्टेटिट से कुष्के करोंग। और यहां से यहां तक का जो यह डिस्टन्स हो का है हमारे पास यहां से यहां तक का जो पात हो का है हमारे पास डिस्टन्स निकलेगा तो मेरे पैस क्या आ जाएगा हमारे जो आने स्टेट calls 6 meters नियाकि कि A से B का डिस्टन्स क्योंकि यह हमारे पास radius है और radius का मैं डबल कर दोओна मैरे साथ मेरे साथ मेरे पास a से B का distance आ जाएगा सभील है अब यहाँ हमने distance और displacement दोनो निकाली है अब at the end हम उसको velocity और speed के formula में put करेंगे और अपने results जो हैं वो find out करनेंगे अब देखें कि यहां मैं इसको put करने जारी हूं students के मेरे पास speed है वो हमारे पास कैसे है कि distance जो हमारे पास क्या है 999 divided by time जो हमने निकाला था students 90 seconds तो मेरे पास जो answer आता है वो आता है 11.1 meters per second क्योंकि हम जानते हैं कि हमारे पास speed और velocity का जो formula होता है जो unit होता है वो हमारे पास सेम होता है लेकिन सिरफ उन दोने में जो फरक है वो यह है कि velocity हमारे पास क्या है students हमारे पास एक vector quantity है जब कि speed हमारे पास एक scalar quantity है अब मैं velocity के लिए निकालते हूं तो velocity displacement divided by time का होगा तो उसका formula हमारे पास displacement divided by time है तो displacement के लिए यह जो term है वो यह जो calculation हमने की है 636 divided by 90 यह बुट करूंगी और मेरे पास जो answer RS यानिके 636 divided by 90 seconds is equals to हमारे पास क्याता है 7.07 meters per second तो यह इस तरह से हमने students हमने distance और speed और velocity जो हमने calculate कर लिए